नमस्कार साथियों, मैं दिनेश कुमार चारण आप सबका इस YouTube चैनल हिन्दी_साहित्य का अध्ययन में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल हिन्दी_साहित्य का अध्ययन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में दिए हुए बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आगे आने वाला प्रत्येक अपडेट आप तक सबसे पहले और आसानी से पहुंच सके। आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं कि स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 जो अब रिजर्वेशन के आरक्षण के चलते ये स्थगित कर दी गई है। अब ये प्रक्रिया पूर्ण कब होने वाली है, यानी कि परीक्षा का आयोजन कब तक होगा, और इससे पहले क्योंकि परीक्षा जब नज़दीक होती है और एकदम से जब उसको स्थगित स्थगित कर दिया जाता है तो कई समस्याएं खड़ी हो जाती है। क्योंकि अब ये जुलाई का महीना था और कुछ साथी ऐसे भी होते हैं जो जॉब भी कर रहे होते हैं, प्राइवेट जैसे स्कूलों में पढ़ा रहे होते हैं, कॉलेज में पढ़ा रहे होते हैं, उनके सामने उनके सामने सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि अब वो वापस अपने जॉब पर जाए या फिर रेगुलर इसी में व्याख्याता भर्ती की तैयारी करते रहे, क्या किया जाए, किस प्रकार से तैयारी की जाए। अगर वह कॉलेज या स्कूल को वापस ज्वाइन कर लेते हैं तो उसकी उनकी परीक्षा पर कितना प्रभाव पड़ेगा, इन सब बातों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। क्योंकि हम सब के लिए ये ज़रूरी है, हर किसी की स्थिति एक जैसी नहीं हो सकती है। किसी को ज़्यादा समय किसी के पास होता है तो किसी के पास समय और धन नहीं होता। ऐसी स्थिति में हमारे लिए समस्या हो जाती है कि वास्तव में इन चीज़ों का तालमेल किस प्रकार से स्थापित किया जा सके। तो पहली बात, अब ये भर्ती परीक्षा कब होगी, क्योंकि अब आप मान के चलो ये जुलाई का महीना चल रहा है। अगर हम मान के चलते हैं कि जुलाई लास्ट तक अगर विज्ञप्ति वापस निकल जाती है या फिर 10 दिन के अंदर भी अगर 15 जुलाई तक भी अगर विज्ञप्ति वा, वापस निकल जाती है तो कम से कम एक महीने का समय दिया जाएगा ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। और एक महीने के बाद आप मान के चलो कि तीन चार महीने बाद ही भर्ती परीक्षा का आयोजन हो सकता है। तो मेरा मानना ये है कि ये भर्ती परीक्षा दिसंबर 2019 या नवंबर दिसंबर 2019 के आसपास होने की संभावना है, क्योंकि इससे पहले ये भर्ती प्रक्रिया पूर्ण होने वाली नहीं है। तो अब आपके पास लगभग पाँच छः महीने हैं, पाँच महीने आप मान के चलो कि आपने जो तैयारी पूर्व में की है इसके साथ साथ अगर आप पाँच महीने और जोड़ लेते हैं और अपनी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत कर सकते हो, आपके पास पहला मौका तो ये है। और कईयों के सामने ये समस्या होती है कि इन्होंने इस भर्ती प्रक्रिया में यानी कि निर्धारित समय तक अपनी तैयारी पूर्ण कर ली थी, लेकिन अब उन्हें ये समस्या आ रही है कि अब वो वापस किस प्रकार से तैयार रहे। तो क्योंकि एक बार फिर से आप उसे रिवाइज कर सकते हो, आपके पास अच्छा मौका भी है, क्योंकि तैयारी ऐसा कभी नहीं होता है कि हाँ आज हमारी तैयारी पूर्ण हो चुकी, कुछ न कुछ नया पढ़ते जाते हो, कुछ न कुछ नया अपडेट होता रहता है। तो ये हमें ये समझना कि हमारी तैयारी पूर्ण थी या फिर इसके बाद हम कुछ नहीं पढ़ सकते हैं, ये तो संभव नहीं है। हाँ ये होता है कि निर्धारित समय तक हो जाती है तो हम हमारा माइंडसेट ये रहता है कि चलो ठीक है हो गई, और जो कुछ भी हमें याद होता है वो हम अपनी मजबूती के साथ वहाँ पर पेश आ जाते हैं। अब दरअसल क्या है कि पाँच छः महीने का समय है आपके पास और आप अपनी परीक्षा की तैयारी किस प्रकार से करें। अगर आप स्कूल ज्वाइन कर रखा है आपने या फिर कॉलेज ज्वाइन कर रखा है, कहीं पर आप इंस्टीट्यूट में ही पढ़ा रहे हो, तो ऐसी स्थिति में आपकी रणनीति क्या होनी चाहिए? क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि अगर आप किसी भी भर्ती भर्ती प्रक्रिया की परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो आपको कम से कम पाँच से छः घंटे प्रतिदिन अगर आप अध्ययन कर लेते हो आप उस परीक्षा से संबंधित सामग्री का, तो मैं ये समझता हूँ कि पाँच छः महीने में आप उसे आसानी से कवर कर जाते हो। और अगर आपने इससे पहले भी पाँच छः महीने तैयारी की है तो आसानी से आप उसे कवर कर लोगे। और अगर आप कहीं पे भी स्कूल में पढ़ा रहे हो, जैसे आप किसी सीनियर सेकेंडरी स्कूल में पढ़ा रहे हो, तो तो आपके लिए ये सुनहरा मौका यूँ हो सकता है कि आपका रिवीजन हो जाएगा जो टेक्स्ट बुकें रखी गई है, क्योंकि वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और उनमें ज़्यादातर सवाल पूछे जाते हैं। ऐसी स्थिति में आपके लिए क्या है कि इनका रिवीजन हो जाएगा। अगर आप पढ़ाई से ही जुड़े रहते हो तो ऐसी स्थिति में आपको कोई समस्या नहीं होगी। बस शर्त है कि आप सिर्फ और सिर्फ कॉलेज और स्कूल पर ध्यान न देकर आप अपनी भर्ती जो स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा है उसके पाठ्यक्रम ध्यान को ध्यान में रखकर आप डेली चार से पाँच घंटे उससे संबंधित भी पढ़ाई कर लें, क्योंकि ऐसा संभव है। अगर आप स्कूल जाते हो, कॉलेज जाते हो, वहाँ पढ़ाने के बाद भी अगर आप अपने पाठ्यक्रम को ध्यानपूर्वक पढ़ते जाते हो, नियमित रूप से पढ़ते हो, तो आसानी से आप उसे कवर कर जाते हो। अगर आप ये मान के चल रहे हो कि दिसंबर तक परीक्षा होगी, क्योंकि इससे पहले संभव ही नहीं है और आरपीएससी करवा ही नहीं सकती है, क्योंकि फिर वो कई कई अन्य परीक्षाएँ भी है जिनका आयोजन करना है, उनके साथ समायोजन नहीं बैठ पाएगा। नवंबर दिसंबर से पहले परीक्षा संभव नहीं है। तो ऐसी स्थिति में अगर आप नवंबर दिसंबर मान के चल रहे हो तो वहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे कि जुलाई, अगस्त और सितंबर, अक्टूबर, ये चार महीने हैं, आप जॉब भी साथ साथ कर सकते हो। अगर आप जॉब नहीं कर रही है और नियमित रूप से पढ़ाई कर रहे हो तो इससे अच्छा कोई विकल्प हो ही नहीं सकता है। लेकिन अगर आपके आपके लिए ये ज़रूरी है जॉब करना साथ में तो अभी आप आसानी से इसे साथ साथ कार्य कर सकते हो तो उसमें कोई ज़्यादा समस्या वाली बात नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि आप इसे आसानी से कवर कर जाओगे, क्योंकि इससे पहले जो आपने तैयारी की है, वो भी उसका भी आपका इसके साथ साथ रिवीजन होता रहेगा। और इसके साथ अगर आप भर्ती परीक्षा की तैयारी के साथ साथ अगर किसी कॉलेज में पढ़ाते हो या कोई अन्य जॉब करते हो तो वहाँ पर आपके लिए समस्या थोड़ी सी ये हो सकती है कि आपका वह पाठ्यक्रम, वह क्षेत्र थोड़ा सा भिन्न है। तो ऐसी स्थिति में आपको संभल कर चलने की आवश्यकता है और जैसे ही परीक्षा एक महीना नज़दीक हो तो ऐसी स्थिति में आपको सारे कार्य छोड़ने होंगे, जैसा कि मैं समझता हूँ, क्योंकि उचित वही होगा कि हाँ, क्यों, क्योंकि एक महीने तक हमारा जो ध्यान है वो एक जगह ही केंद्रित होना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में एक एक या डेढ़ महीना पहले आप संपूर्ण ध्यान है वो उस परीक्षा पर ही लगाएँ, जिससे कि आपके लिए बहुत बेहतर होगा और इससे अच्छा कोई विकल्प नहीं हो सकता है। तो ये मान के चलो कि अगर ये भर्ती परीक्षा स्थगित हो गई है, आगे आप इसी भर्ती परीक्षा की तैयारी नियमित रूप से कर रहे हैं और तो आपको सात आठ घंटे रोज़ाना अगर आप पढ़ लेते हो तो आपका चयन आसानी से हो जाता है, आपको कोई नहीं रोक सकता है। और हर बार मैं ये बात कहता हूँ कि वास्तव में आपको इस बात का ही ध्यान रखना है कि कौन सी चीज़ें नहीं पढ़नी है, क्योंकि पाठ्यक्रम बहुत लंबा होता है, उसकी कोई सीमा नहीं होती है। तो ऐसी स्थिति में आपको वही चीज़ें ध्यानपूर्वक पढ़नी है जो वास्तव में महत्वपूर्ण है, जो वास्तव में आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी है। और इन सब का निर्धारण आप जब किताबों का अध्ययन करते हो, अच्छी अच्छी किताबें जब आप पढ़ते हो तो ये बातें आपको आसानी से समझ में आ जाती है। पर इसके साथ साथ अगर आप हिंदी विषय से किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो और आपको कौन से टॉपिक यानी कि कौन से विषय ज़्यादा हार्ड लगते हैं, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, ताकि आपकी आवश्यकता के अनुरूप सरल रूप में उसे प्रस्तुत किया जा सकता है। तो दोस्तों आ, मैं समझता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सबके लिए उपयोगी साबित होगी। आज के लिए इतना ही। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।